फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे IRB इंफ्रा पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में आज आपको काफ़ी ज़्यादा ही गिरावट देखने को मिली है। रीजन क्या रहे हैं और अब कैसा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, क्या कुछ इसके अपडेट है, डिटेल से समझेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। देखो भाई, स्टॉक ने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था और मैंने आपको बताया था कि भाई ये एक हमारी ना रेजिस्टेंस जोन है, अगर इसका ब्रेकआउट करके ऊपर क्लोजिंग देगा तो हम मानेंगे कि भाई हमारा जो रेजिस्टेंस है उसका ब्रेकआउट हो गया है और फिर हम ऊपर के लेवल के लिए रेडी हो जाएंगे। मगर यहाँ से इसने रिजेक्शन दिखाई, क्योंकि यहाँ पे मुझे जो ये रेजिस्टेंस था, यहाँ से मैंने आपको बताया था कि भाई ट्रिपल टॉप बन रहा है तो गिरावट की संभावना यहाँ पे आ रही है। और स्टॉक ने जो ये जब इवेंट था उससे इतनी गिरावट के बाद अच्छी खासी तेजी दिखाई थी, करीब 11% के ज़्यादा की। तो वहाँ पे अब प्रॉफिट बुकिंग आनी संभव थी, तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग की वजह से आज आपको गिरावट देखने को मिल रही है। वैसे आपने सुना ही होगा जो बजट का आया था और उसमें इंफ्रा के बारे में भी अनाउंसमेंट हुई है। तो लॉन्ग टर्म वाले तो भाई बेफिक्र हो जाओ, कोई नहीं, अप एंड डाउन मार्केट में लगे रहते हैं। हाँ, शॉर्ट टर्म वाले थोड़े से पैनिक हो रखे होंगे क्योंकि उन्हें जल्दी प्रॉफिट कमाना होता है। तो यहाँ पे अब समझते हैं कि कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अगर भाई हमारा जो स्टॉक है वो ये जो रेजिस्टेंस है आपको मैंने पहले भी बताया है, इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो हम ऊपर के लेवल के रेड, लिए रेडी हो जाएंगे। 96.45 का ये टारगेट हमारा रहेगा। अब देखो ऑल टाइम तो ये है हाई, आप कहोगे कि आप वो टारगेट कैसे दे रहे हो, तो यहाँ पे मैं अपने जो है वो डेप्थ के अकॉर्डिंग कैलकुलेशन करती हूँ। ये हमारी डेप्थ बनी थी, जितनी ये डेप्थ है उतना ही अपसाइड ये स्टॉक जाता हुआ नजर आएगा अगर इसका ब्रेकआउट देता है तो। ठीक है, अब नीचे के लेवल में समझते हैं कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यहाँ पे बात करें सपोर्ट की, तो यहाँ पे ये स्टॉक आपको 63 करीब करीब 64 के 64 के करीब आता हुआ नज़र आ सकता है इसमें अगर आपको प्रेशर देखने को मिला तो। अभी अगर ये देखें तो यहाँ पे मल्टी टाइम स्टॉक ने रेजिस्टेंस का काम किया है, अगर इसका ब्रेकडाउन कर देता है तो ये 64 तक स्टॉक आता हुआ नज़र आ सकता है और यहाँ पे हमारी ट्रेंड लाइन पे भी सपोर्ट लेता हुआ नज़र आ सकता है। आप भी अपने चार्ट को जैसे मैंने ड्रॉ कर रखा है, मैं एक एक पॉइंट आपको ड्रॉ करके दिखाती हूँ, ऐसे आप ड्रॉ करके रख सकते हो। यहाँ पे हमने इस कैंडल के बॉटम से इस कैंडल के बॉटम को मिला के ये लाइन ड्रॉ की है। अगर आपको नहीं आती तो यहाँ पे आप कोने में यहाँ पे देख सकते हो, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ से जो ये वाली रे है ये ले लेनी है। यहाँ से हमने इस पे किया और इससे इसके बॉटम पे जो ये है ना ये कैंडल, इसके बॉटम से किया तो ये सीधी चली गई, आप देख सकते हो ना, ये इसने यहाँ पे भी फिर सपोर्ट लिया, अब आगे भी ये सपोर्ट का काम करने वाली। इस तरीके से आप अपने चार्ट को ड्रॉ करके रखिए, सपोर्ट और टारगेट ड्रॉ करके रखिए, ताकि आपको ट्रेडिंग करने में आसानी हो और आपको भी समझ आ जाए कि मार्केट कहाँ से करेक्शन दिखा सकती है, कहाँ पे सपोर्ट ले सकती है। तो ये थी आज की एनालाइज इस स्टॉक की। आपका क्या कहना है comment करके ज़रूर बताना और लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और इन्वेस्टमेंट से पहले एक बार खुद की एनालाइज ज़रूर कर लेना, क्योंकि इस वीडियो का motive only for education purpose है।